हेलो गाईज आज के इस वीडियो में हम लोग भारत के पांच ऐसे चमतकारी मंदिरों के बारे में जानने वाले हैं जिनका रहस्य आज तक कोई नहीं सुल जा पाया है तो चलिए जानते हैं इन मंदिरों के बारे में इस लिष्ट में पहली नंबर पर है हीमाचर परदिश के वाधियों में इस्तित कांग्णा जिली में मा दुर्गा को सुमर्पित एक मंदिर जिस से जौलाजी मंदिर या जौला मुखी मंदिर के नाम से जाना जाता है इस मंदिर में रहस्ति की बात यह है कि इसके केंद्र में एक दीपक जल रहा है जिसके बारे में कहा जाता है कि वह अनादी काल से जलता आ रहा है और हमेशा जलता रहाता है और इस दीपक से निकला लोग नीला रंग का है और दुसरे नम्मर की बात करें तो यह कनाटा के हमपी में इस्तित बीरू पाल्च मंतिर अपने आप में ही एक रहस्य समेटे हुए है आसपास के रहने वाले लोगों का कहना है कि मंदिर के अस्तंबो से संगीत निकलता है इन अस्तंबो को म्यूजिकल पिलर्स भी कहा जाता है इन अस्तंबो का रहस्य जानने के लिए एक बार अंगरीजों ने उन्हें काट कर दे था लेकिन पता है उन अस्तंबो के अंदर का न तीसरे नमबर की बात करें तो करनाटक से लगवग 55 किलोमेटर की दूरी पर इस सीम गंगे मंदिर एक छोटी सी पहाड़ी पर बना हुआ है ऐसा कहते हैं कि यह पूरी पहाड़ी स्तिव लिंग जैसे प्रतीत होती है इस मंदिर का रहस्य यह है कि यहां उपस्ति स्तिव लिंग पर घी चड़ाने पर यह रहस्य मही तरीके से मघण में बदल जाता है यहां आज भी एक रहस्य ही बना हुआ है दोस्तो आपको क्या लगता है यह रहस्य किस वज़ास से है और चोधे नमर की बात करें तो आंडर परदेश में इस्तिति लुपाक्षिम मंदिर वस्तो कला का एक अलग ही नमुदा पेश करता है मंदिर पर इसर में एक नटपता हुआ अस्तम्भ है जो जमीन पर नहीं टिका है इसके अलवा यहां एक ऐसा पत्थर भी है जिस पर एक पद चिन है ऐसा माननेता है कि यह पद चिन माता सीता का है और इस पत्थर के रहस्य की बात यह है कि इस पे हमेशा नमी बनी रहती है यह हमेशा जिला रहता है कभी भी नहीं सुखता कितना भी सुखा लो अब हमारा अगला और लास्ट रहस्य में मंदिर करनाट के हासन में इस्थित असनम्बा मंदिर रहस्य से भरा हुआ है यहां मंदिर साल में सिर्फ एक हपते के लिए दिपावली परहीं खुलता है और फिर पूजा पार्ट के बार मंदिर के दर्वाज़े बंद कर दे जाते हैं लेकिन अश्चरी की बात यह है कि जब एक साल बाद दर्वाज़े खूला जाता है तो दीपक वैसे ही जलते रहता है जबकि उसमें स्पीनित मात्रा में यह तिल डालकर छूड़ा के रहता है इसके अलावा देवी हस नमबा पर जो फूल चढ़ाये जाते हैं वो एक साल अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें और दोस्तों के साथ शियर करें वीडियो बनाने में बहुत मेरत लगता है इसलिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्यू फोर वाचिंग वीडियो